देखिए बात होगी friction की देखिए अब होता क्या है friction सब्द से तो कुछ idea लग रही है न कि friction क्या होता है लेकिन वैसे क्या होता है ज़रा देखिए हमने क्या किया एक body एक surface पे रखी एक body ली एक surface पे रख दी हमने और इस body पे हमने एक force लगाया ऐसे दो newton का या हम कहते है एक newton का लगाया अब force लगा दिया ना newton का नियम क्या कहता है कि if you apply the force on a body it will change its position यानि कि if initially this body is at rest and you are applying the force of one newton मतलब इसे move करना चाहिए body नहीं move की मतलब गरबढ है कुछ ना या तो newton का नियम गरबढ है या तो इस body में कुछ गरबढ है तो इसका मतलब यह हुआ कि body पर force लगाने के बाद भी body नहीं चली यानि इसको कोई रोक रहा है वो रोकने वाला force हमने idea लगाई तो हमने देखा इस body और इस surface का जो contact है उस contact के बीच में force काम करता है जिस force का हमने नाम क्या दिया friction friction कोई fundamental force नहीं है बाइद आपने चार fundamental forces universe में होते हैं gravitational force, electrostatic force, weak nuclear force and strong nuclear force बस और कोई force नहीं है अब या तो इन चारों में से यह कोई एक force है या तो weak nuclear force है जो कि है नहीं या तो strong nuclear force है जो कि है नहीं, weak nuclear, strong nuclear का मतलब जो nucleus के में के अंदर force लगता है अब nucleus के अंदर थोड़ी लग रहा है यह, electrostatic force है अभी बाद बाद की आईगी और gravitational force तो यानि कोई force एक काम कर रहा है दोनों surface की बीच में जो इस body को रोक रहा है इसी को कहते है frictional force और यह जो activity ह यही friction है यही friction है यानि जब किसी surface एक body रखी होती है और उर पर force लगाने पर दूसरी body जगर force लगाए जाए और body move ना करे तो हम कहते है इस का मतलब दोनों surface के बीच में contact force काम कर रहा है जो इस body के motion को oppose कर रहा है इसी को हम friction कहते है, संद बही बात, note के लिए जरा friction की definition, when a body moves, when a body moves or tends to move, when a body moves or tends to move, tends to move का मतलब यह हुआ, बाड़ी मूप तो नहीं कर रही न, और force लगाओ, और force लगाओ, एक ऐसी stage आएगी, उससे ज़्यादा force लगाओ कि बाड़ी मूप कर जाएगी, ठीक है, जब तो को मूप नहीं कर रही है यानिक उस्टी tendency मूप करने की है, लेकिन मूप नहीं कर रही हो, tends to move, over the surface of another body, over the surface of another body, over the surface of another body, कॉमा कर के लिखे, a force कम्स इंटो प्ले, a force comes into play, which act parallel to the surface of contact, which acts parallel to the surface of contact, surface of contact, and oppose the relative motion, and oppose the relative motion, this opposing force is called frictional force, this opposing force is called frictional force, and it is a contact force, it is a contact force, समझे जाद ध्यान से, हम इधर से force नहीं लगा रहे हैं, देखो ध्यान से, हमने क्या किया, इस body को इस तरीके से force लगाया, तो हमने देखा, इस body और जो surface है, इनका जो contact है, यहाँ पर एक parallel force काम करता है, जिसका नाम दे दिया, हमने क्या नाम दिया, frictional force, ठीक है, अच्छा body पे आपने, एक newton का force लगाया था, लेकिन body चली नहीं थी, क्या force बढ़ाते जाओगी, body चलेगी यह नहीं, यानि एक state तक नहीं चलेगी, इसके बाद चलेगी, तो दो प्रकार के, यहाँ पर जो है, जो frictional force होता है, वो applied force के, यह कौन सा force है, यह force आपका है, applied force, और इसके opposite हमेसा लगता है, यानि body की tendency, जिधर move करने की होती है, fractional force उसके opposite काम करता है, ठीक है, एक note करके लिखिए, it is due to atomic, it is an atomic or molecular force, ठीक है, क्या मतलब है, दरा समझेगा, यह friction force लगा क्यों, यह surface है, इसके उपर एक body यह रखी वी है, ठीक है, friction होने का मतलब यह है, कि दोरों खुर्दरे होंगे, कि चिकने होंगे, खुर्दरे होंगे, ठीक है, जब यह body रखी होगी, तो इसके, इसको आप micro level पर देखीगा, microscopic level, दो आपने पढ़े होंगे न, micro and micro, m-i-c-r-o-micro और m-a-c-r-o-micro, micro को मतलब होता है, सूक्ष्म लेबिल पर, जब बाड़ी रखी गई होगी, दूसरी वाली, तो ऐसे कुछ, इसके atoms फस गए होंगे ऐसे, आपस में, ठीक है, तो जब आपने इस वाली, बाड़ी को खींचा होगा, तो यह atoms फसे हैं न, तो अब घसीड होगे आप जाकर के, तो इसके कुछ electron तूटके इसमें आ गए होंगे, तो एक surface के electron तूटके, दूसरे surface पे आ गए है न, तो यानि कि अगर जिससे electron तूटे, उसका nature कैसा हो गया, positive, और जिसमें गए, negative, अब दोनों आपस में ऐसे रगड़ हो रही थी, तो एक negative हो गया, एक positive हो गया, force कैसा लगेगा, attraction का, तो attraction का force लग गया, यानि वे एक दू इजने में हमको दिक्कत हो रही है, तो इसको कौन सा force माना गया है, ये interatomic या molecular force है, ठीक है, अब देखिए, जरा समझने की कोशिज करिए, हमने क्या किया, हमने इस body पर, एक force लगाया, one newton का, और हमने देखा body चली नहीं, जरा समझेगा, force लगाने के बाद भी body नहीं चल होगा, zero, यानि कि इसका net force zero करने के लिए force किस direction में लगना चाहिए, इसके opposite कितना लगना चाहिए, one newton, क्योंकि अगर ये कहीं two newton हो जाए, तो फिर resultant इधर लगेगा और body चल देगी, हमने और बढ़ाया इसको, इसको कर दिया two newton, तब भी body नहीं चली, यानि ये भी कित three newton, तो body नहीं चली, यान कितना हो गया, three newton, हमने जरा सा भी three से थोड़ा सा बढ़ाया, कि देखा body चल दी, तो कहने का मतलब three newton तक, ये body नहीं चल लगी, three पर आते आते, ये just about to move कोने की position है, तो इसको हम कहते है, limiting friction, क्या कहते है, limiting, और ये आपका static friction होता है, static friction का है, कि body पे friction force काम कर रहा है, applied force लगाने के बावजूद भी body move नहीं कर रही है, तो next लिखे, static friction, friction का एक पहला part, static friction, static friction, the force of friction, the force of friction, which comes into play, which comes into play, between the two bodies, which comes into play, between the two bodies, before one body actually starts moving, before, one body actually starts moving, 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 over the another, over the another, इसमें आपकी बुक में फ्रिक्शन अलग से चप्टर है, ठीक है, तो कोई बात नहीं अलग से हो चाहिए, उसमें हो, इसको हम देखे, अब यह न लिखेगा, यह आपका applied force है, और यह frictional force है, fs, यह सब बढ़ा दीजिएगा, यह तो सम्झाने के लिए था किवाल, ठीक है, अब लिखें, limiting friction, limiting friction, the maximum force of friction, the maximum force of friction, which comes into play, which comes into play, when a body just starts moving, which comes into play, when a body just starts moving, over the surface of another body, over the surface of another body, is called limiting friction, is called limiting friction, over the surface of another body, is called limiting friction, जब आपको static friction आएगा, तो आप दोनों definition को merge कर के आप लिख सकते हैं, ठीक है, अपने आप, अपनी language बना सकते हैं, कि यह जैसे इसे force बढ़ाते जाते हैं, फ्रिक्शन फोर्ट बढ़ता जाता है, यह static friction होता है, ठीक है, यह जो force लग रहा है, जो इस body को move करने से रोक रहा है, इसको हम static frictional force कहते हैं, जैसे इसे applied force बढ़ाते हैं, एक ऐसी stage आती है, कि just about to slide होने की condition होती body की, उस condition friction में, जो frictional force act करता है, उसको हम क्या कहते हैं, limiting friction कहते हैं, ठीक है, अभी इसकी value बाद में हम बात करेंगे, कुछ और बताना है, तब वहां बात की जाएगी, अब देखिए, जरा समझेगा, आपने क्या किया, भी हमने बताया कि आपने 3 newton का force लगाया था, बाडी नहीं चली थी, और 3 से जरा सा थोड़ा बढ़ा दिया, और बाडी चल दी, तो क्या बाडी चल दी, तो friction खतम हो गया, नहीं खतम हुआ न, अभी भी लग रहा है, तो क्या करना पड़ेगा आपको, लगातार force लगाते रहना पड़ेगा, अब दो कंडिशन्स यहाँ पर है, अच्छा जब बाडी चल देती है, उस समय, force कम लगाना पड़ता है, ज्यादा लगाना पड़ता है, प्रेक्टिकली बना कर यह, कि और आप रटिये गा नहीं, फिजिक्स को, फिजिक्स का मतलब होता है, अपनी उपड़ी में एक ब्लैक बोर्ड बना करके, और थोड़ा विजुलाइस करना, आप साइकल जब चलाना सुरू करते हैं, भोले हम काई साइकल चलाएं, फिताजी है, उसमें ज्यादा तक लगती है, चलाते रहने में, तो वही मैं पूछ रहा हूँ, अपतार उज्यादा लगेगा, यानि जब बॉड़ी चल देती है, तो फोर्स हमको कम लगाना पड़ता है, लेकि लगाना पड़ता है, क्यों, बैब चल दी, चल दी तो उसको चलाते र restriction, next take kinetic or dynamic friction, dynamic friction, kinetic or dynamic friction, the force of friction, the force of friction, which comes into play, the force of friction, which comes into play when a body is in the state of when the body is in the state of steady motion कैसा motion इसमे हो steady motion steady motion in the state of steady motion over the surface of another body over the surface of another body is called kinetic or dynamic friction is called kinetic or dynamic friction kinetic or dynamic friction अब जरा प्रेक्टिकली थोड़ा समझेगा आपने एक force अप्लाई किया body नहीं चली और अप्लाई किया body फिर भी नहीं चली एक ऐसी stage आई कि उससे ज़्यादा आपने अगर अप्लाई कर दिया तो body चल दी तो वो आपकी limiting friction की condition होती है अब body चल दी चल दी तो यानि कि ये आपने force अप्लाई किया और उस पर अभी भी एक friction force काम कर रहा है उसका नाम हमने क्या दिया kinetic friction ठीक है अब ज़रा समझेगा आपको केवल ये friction चितना आप ये friction क्या कर रहा है आपकी motion को रोक रहा है न केवल और रुके न उतना ही force आप लगा रहे हैं केवल तो अभी भी body का acceleration कितना है जिरो यानि applied force किसके एककोल होगा kinetic friction के एककोल होगा ठीक है यानि acceleration यहाँ पर अभी भी जिरो होगा यानि यहाँ पर जो applied force है applied force is equal to frictional force Fk Fk के ब्राबर है इसको कहते हैं kinetic frictional force kinetic frictional force अब आप कहेंगे यह बताइए कि जब resultant force 0 है तो body रुख जानी चाहिए ना Newton's ला क्या कहता है कि अगर कोई body constant speed से चल रही है तब भी उस पर कोई force act नहीं करेगा अगर करेगा तो body की velocity change हो जाएगी चुकि यहाँ पर भी अभी velocity कैसी है यहाँ पर velocity आपने कैसी दी है constant कर दी है कि यह लोग constant velocity से चलती रहे इसके लिए आप इतना force apply कर रहे है इसके बराबर ठीक है तो इसको कहते है kinetic friction ठीक नोट कर दीए अब देखिए applied force इसको हम फिलहाल f से इस्तेमाल कर रहे है और frictional force को इंडिकेसन हम दे नहीं सकते कि भी graph की से जा रहे है जरस साउधान अभी हम जब body रखी भी थी उसमें हमने एक newton का force लगाया था body चल दी थी क्यों कितना लगे गा आप उजित में दो newton लगाया तो तीन लगाया तो यानि कि जैसे जैसे हमारा applied force बढ़ता जा रहा है वैसे वैजे frictional force भी बढ़ता जा रहा है तो अगर मैं graph की चूँ यह applied force है तो इसका मतलब यह आपका एक straight line मिलेगी न ठीक है यह applied force इसमें चाहे लिख दीजे applied force यहाँ पर लिख दीजे F applied और इसका इधर कर दीजे frictional force frictional force अब आप कहेंगे यहाँ पर indication क्यों नहीं बढ़ता यह नहीं कर सकते क्योंकि frictional force दो काम करेंगे अब देखो ध्यान से हमारा यह applied force था इधर समझे friction force इतना हो गया तो यह graph यहाँ पहुँच गया applied बढ़ाया friction बढ़ा applied बढ़ाया friction बढ़ाया applied बढ़ाया friction बढ़ाया ठीक है यह जितना applied लगाएंगे उतना ही friction बढ़ेगा तो graph के हिसाब से अगर जितनी x value है उतना ही y रहेगी इसका मताब you get a straight line making angle 45 degree ठीक है यह हमारा वो applied force है जिस पर friction maximum हो गया कौन सा friction है यह static या dynamic यह static friction होगा यहां तक body नहीं चल लगा ही न आपने एक newton लगाया है और एक newton force लगा body नहीं चली तो यह आपका Fs maximum है नहीं संज़ नहीं संज़ महीं बात और आप body कहां पहुंच गई है यहां पहुंच गई है और आपने force कितना apply किया है यहां तक apply कर दिया है ठीक है लेकिन यहां से यहां तक body चली चल लगी है नहीं चली न तो इसको हम कहेंगे static reason यह क्या कहलाएगा इसका यहां से यहां तक का रिजन क्या है इस्टेटिक रिजन समझ की करिएगा अब दिखो ध्यान से अब अगर अप्लाइट फोर्स आप बढ़ाते हो तो फ्रिक्शन बाड़ी चल दी हम मान रहें बाड़ी कैसी है चल दी अब बताओ फ्रिक्शन फ्रिक्शनल फोर्स घटेगा बढ़ेगा थोड़ा थोड़ा कम होगा जैसे मारे कार की बात करें बड़े आद्मियों की बात करने लगते है बोले आप तब साइकिल जाइकिल जोटे हो हम पैदा होते पहले बूलर चनाना सीखे थे आप साइकिल की बात कर रहे हो कार की बात कर रहे है और कार में बैटरी खतम हो गई मानने में क्या दिक्कात है वो ले लिए हो कार भी क्या गरीबों वाली कार मान लेते बैटरी खतम हो अब धक्का मारना पड़ गया ठीक है अब जब धक्का मार रहे हो अभी कार नहीं चली, फोर्स ज्यादा लगाना पड़ेगा ना, लेकिन जब धक्का मार के कार चल देती है तब, अब थोड़ा अफ़ा, अब देखो, इसके आगे अपलाई किया, तो फ्रिक्शन थोड़ा सा कम हो गया, समझे तरह, फ्रिक्शन थोड़ा सा कम हो गया, अब जड़ा देखेगा, आपने अपलाई कितना क्या फोर्स, आगे अपलाई करते जा रहे हैं, कितना अपलाई करेंगे, चाहिए इतना अपलाई करें, फ्रिक्शन हमेशा इतना ही मेंटेन रहेगा, तो ये आपका अपलाईट फोर्स होता चला जाएगा, और ये फ्रिक् region ठीक है अब जरा फोर्स समझ जएगा यहा जो frictional force काम करा रहा है fs वो किसके एक्वल है applied force के एक्वल है ठीक है और यह क्या है यह kinetic friction है इतना यह kinetic friction है इसको कहते mu k into R अब आप कहेंगा अब ही mu k किया आ गया यह भी बताई जाएगा अब चुकि यहां पहले यूज हो गया इसलिए बता दिया हमने तो यह value हमेसा constant रहेगी ठीक है नोट करिए और यह यह वाला position कौन सा है यह वो point है जहां से body just जो है चलने वाली होती है इसका नाम दिया गया है break away break away इसको break away कहते है break away बस आप movement करने वाली है तो graph समझगा है graph में जो turning है समझगा है थोड़ी सी turning है यह ठीक है नोट करिए तेखें यह coefficient of friction होता क्या है वैसे तो definition से याद करनी पड़ेगी आपको देखो द्यान से ये एक rough surface है बहुर रफ surface के उपर ही तो friction लगेगा ना और इस पर एक body रखी वी है तो पहले बाद body का weight नीचे act करता है और इस पर surface का एक reaction force act करता है actually में आपको अपना weight महसूसिज ले होता है कि आपके उपर earth का एक reaction force act करता है अगर आप ये reaction force act करना बंद कर दे तो आपको अपना weight महसूस होना बंद हो जाएगा प्रैक्टिकली आप समझेगा जब कभी आप लिफ्ट से नीचे उतर रहे होते हैं या जो जूला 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 ऐसे ऐसे वाला जब उपर से जूला नीचे क्यों राता है तो कैसा लगता है हलका मैसूस होता है और कभी कोई छोटे बच्चे उपरे हलके भी हो जाते है अब किसी का छोटा बच्चा गोदीलिया उपर से हलका हो गया अब नीचे वाले को मालूम हो गया कोई ने कोई हलका हुआ है लेकिन नीचे वाला कर क्या सकता है वो इसे देखेगा, समझें नहीं आएगा, कौन हलका हो गया यानि उस पर reaction force लगना बंद हो जाता है, इसके बारे में अभी बात किरी जाएगी, देखो अगर आपने कोई force apply किया, ये force कौन सा है ये force है आपका applied, मैं coefficient of friction अभी static की बात करने जा रहा हूँ, ठीक है, अभी static अपने आप use हो जाएगा, अब देखो द्यान से, इस पर एक frictional force act करेगा fs, actually ये depend किस पर करता है अब आप कहेंगे applied force पर करता है यही कहेंगे ना, चले मैं माल लेता हूँ applied force के बराबर होता है लेकिन भीया, ये आधा की लोग की कोई body रखी भी है surface पे यानि की आधा की लोग रखी है, तो applied force भी कम होगा और frictional force भी कम होगा अब train का कोई बोगी खड़ी है, तुम धकावार के अभी हम हटाई दे रहे हैं तो बोगे ऐसा थोड़ी क्या हम हटा नहीं पा रहे है friction जाजा लग रहा है तो यानि कि जो frictional force भी actually किस पर depend करता है इसके reaction r पे, mass मतलब weight मतलब r यानि r पे depend करता है तो यहाँ जो frictional force लगेगा that is proportionate to r नहीं होगा आपको थोड़ा statement लिखना पड़ेगा मैं लिखनी रहा हूँ तो जब हम fs is equal to करते हैं तो एक constant आयता है mu इसी को कहते है coefficient of friction जो कि हाँ body static है तो mu s लिख देंगे r तो mu s की value क्या होगी fs upon r तो अगर हम definition आप से पूछें कि what is the coefficient of friction तो आप क्या कहेंगे the ratio of ये कौन सा frictional force है limiting friction जो मैं friction की बात करता हूँ तो मैं बात limiting friction की करता हूँ नहीं static friction कौन सा इस टेटिंग अरे भाई stating friction नहीं डिनोसन एक ही होता है उसका limiting friction मतलब static कौन सा limiting वो maximum कि उससे ज़्यादा force आपने apply किया बाड़ी चलना शुरू कर देगी भाई आप मालिया 70 kg की कोई बाड़ी रखी हूँ है आपने दिरे दिख्का दिया मैं कहीं कहीं कोई बैठा हुआ आपने खिसकाना हलका दिख्का दिया तब भी हो नहीं खिसकेगा और आप दो न्यूटन, चार न्यूटन, पांच न्यूटन से force लगाओ तब भी नहीं खिसकेगा इधर देखिए तो यानि कि ये कौन सा friction है limiting friction है ठीक है यानि इससे ज़्यादा आप force apply करेंगे तो बाड़ी चलना शुरू कर देगी तो अगर हम कहें कि coefficient of friction की definition क्या होती है तो आप कहेंगे the ratio of the limiting frictional force to the reaction force कह सकते हैं न तो लिखे ज़रा कहानी यान लिख दो here mu s is known as coefficient of friction यही पर हमने mu s लिख दिया तो कि दो coefficient होगे न एक kinetic होगा एक static होगा तो definition लिखो hence the coefficient of static friction the coefficient of static friction coefficient की spelling क्या होती है c o e develop होता है coefficient होता है the coefficient of static friction is the ratio is the ratio ratio of the limiting frictional force limiting frictional force to the normal reaction limiting frictional force to the normal reaction यह जो आपने graph में यह बनाया है यह जो यहाँ से बनाया हो न ऐसे यह ऐसे नहीं होता है ऐसे कर्व होके आता है तिरे देर कम होता है यह जो तुमने बनाया है state state नहोंगे हलका सा धीरे कम होगा एकदम से कम नहीं होगा ठीक है सुन्में आ गया अच्छा एक note लिखे अगर हम यहाँ पर kinetic friction होगा for kinetic friction kinetic friction अब kinetic friction में body चला सुरू कर दिये friction force अभी भी static से कम हो जाएगा लेकिन एक आल्टो हमारी जो केटन है उसको तुम धक्का मार रहे हो और एक जगवार और कौन सी बड़ी वाली गड़ी उसको धक्का मार रहे हो तो चलने के बावजूद भी अच्छा खांसा force लगाना पड़ेगा तो वो भी किस पर depend करेगा R, R बोले तो weight up the body यानि कि यह mu के बराबर हो जाएगा Fk upon R तो इसमें वही फार्मॉला लगेगा या Fk बराबर mu के इंटू R फर्म लगा सकते हैं ठीक है तो यह kinetic friction की बात हो रही है देखो angle of friction समझने के लिए थोड़ा भी practical देखिए आप यह एक body रखी वी है यह एक body रखी वी है तो पहले हम जानते हैं कि body का जो weight होता है वो normally downward act करता है और reaction force normally upward act करता है ठीक है और आपने इस पर एक force apply किया इस पर एक force applied F applied F क्या यहाँ पर है applied ठीक है body नहीं चली या एक limiting frictional की अवस्था में है तो देखे इस body पर एक तो reaction force sorry frictional force act करेगा और दूसरा उनका connect करेगा R act करेगा दोनों opposing force है R की वज़े से भी हमको force ज्यादा लगाना पड़ रहा है ठीक है तो R और Fs का एक resultant होता है नहीं होगा एक resultant होगा ही F dash मालो या इसका कुछाओ नाम दो S ले दो R और Fs का एक resultant क्या होगा Fs Fs हाँ सरी S हुने माल लिया ठीक है तो यह जो resultant होता है ना वो R के साथ जो angle बनाता है उसी को कहते है angle of friction इसका indication कहीं theta S लिखा जाता है कहीं theta लिखा जाता है कुछ भी मान सकते है इसको हम फिलाल क्या माना है theta S माना है static friction है इसलिए हम माना है ठीक है यानि आपने किसी body पे force लगाया तो एक तो body पर एक reactionary force काम करता है और एक frictional force act करता है तो reactionary force और frictional force का resultant reaction force के साथ जो angle बनाता है उसको हम कहते हैं angle of friction जोको actually practical में practically इस resultant को आप अगर महसूस करना चाहते है ज़रा समझिएगा आप बैठे हुए हैं आपका weight नीचे act कर रहा है और reaction force उपर act कर रहा है अब देखे जान से applied force ऐसे भी लग सकता है आपको हमने ऐसे धका मारा यादि उदर खिसकाने के लिए तो friction उदर खिसका रहे हैं तो friction इधर लगेगा न आप किधर मूड़ेगी कोसिद करेंगे अगर आप नहीं हटना चाहते है किधर मूड़ेगे ऐसे मूड़ जाएंगे न तो जितने angle से आप मूड़ेंगे न आपने को balance करने के लिए आपने इंगला friction है नहीं समझे ये आप थे ये आपका weight act कर रहा था ये आपका reaction force था हमने आपको एक धका मारा धका in the sense खिसकाने के लिए आपने बैठाल तो लिया हमको अचा जब बैठने का number आता तब तो हम इतनी जगे में बैठ जाते हैं ladies में खास तोर सोती हो खुद अगर बैठी होंगे और जगे थोड़ी बहुत होगी आप कहेंगे excuse me जगे नहीं है या नहीं बैठेंगे और आप बैठे हुए हैं थोड़ा खिसक जाएए आप थोड़ा खिसके थोड़ा इतनी जगे में बैठ गए फिर धीरे धीरे थीरे वो मटक मटक के खुल मुलाकर आप खिसकी गए अब मले आप नहीं किसकना चाहते तो आप को धक्का लग रहा ना उधर और आप अपने आपको ना खिसके इसके क्या करना पड़ेगा क्या आपको आप ओजी घुमना पड़ेगा ना प्रेटिकली संभारी बार नहीं आ रही है तो यही जितने अंगल से आप घुमे है ना इसी को अंगल आफ फ्रिक्शन कहते है लेकिन अबर यह चीज एक्जाम में लिख देंगे कि हम बैटे हो कोई आई हो को किसी ने उमको दा कमरा हमने आई से जुका लिया जितने एंगल से जुकाया तो ना तो एक्जाम ना समझ जाइ है लेकिए, को आई में मैं लिखा झाए तुद्री चाहिन वेलिख राफ नने अबर किसी ने बाड सेतरे है कि एक्जाम धानी तो आवध टे रिक्शन करके का में लिख Fs and R is its reactionary force in normal reaction and R is its normal reaction normal reaction and S is the resultant of Fs and R then the angle between S and R is known as angle of friction is known as angle of friction S is the resultant of R and Fs the angle which S makes with R is known as angle of friction denoted by theta S theta S, no one of its name has been given theta, theta S, alpha, anything you can say theta and S indicates for the static now value is how to go? वैसे डाइट निकाल सकते हैं? देखिए यह दो force दिख रहें आपको यह resultant है अगर यहाँ पर आप एक parallelogram complete कर दें तो आपने parallelogram law of vector addition पढ़ा है अब आप सोच रहे होंगे पूछ ना ले आपने पढ़ा है इधर देखिए if two vectors are represented in magnitude and direction by the two adjacent sides of parallelogram from a point then the diagonal from that point represent the resultant यह होता है ना अब ठीक इसलिए है कि आप तो नहीं पूछेंगे आप तो बताई दिया है अब देखो ध्यान से अब theta S निकालना है यह triangle दिख रहा है आपको अगर मैं 10 theta S निकालूँ तो 10 theta is equal to क्या होता है perpendicular upon base तो इसके हिसाफ से यह perpendicular है ना और यह किसके पैडल है Fs के तो Fs और base कितना है R और Fs को अभी आप बता जुके mu s into R इसके पहले upon R, R cancel हो गया तो यहनि कि mu s is equal to आ गया 10 theta S तो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि अगर angle of friction का tan ले लिया जाए तो आपको क्या मिल जाता है coefficient of friction ठीक है, note करिए तो एक definition और यहाँ बन सकती है coefficient of friction की, क्या बन सकती है it is the tangent of the angle of friction angle of friction का अगर tan ले लिजेगा तो आपको क्या मिल जाएगा coefficient of friction equal differential लिख लो thus the coefficient of static friction thus the coefficient of static friction is equal to the tangent of the angle of friction is equal to the tangent of the angle of friction तो यहां तक बात सब्सक्राइब आ गई यह करिएगा next class